देख आप सबसे पहला दीज है कि प्लान किसे कहते हैं आज हम इस टॉपिक में पढ़ाएंगे एकनॉमिक प्लानिंग इन इंडिया मतलब क्या होता है कि भारत में किस प्रकार से प्लान किया देखिए जब अंग्रीज भारत में आये थे तो उन लोगों ने दो स्टेप में आया क्योंकि हमको इससे पहले समझना है एक 1757 के प्लासी यूद के पाथ बैटल ऑप प्लासी पहली बार वो इंडियन सत्ता में सामिल हुए और उस समय कौन था इस्ट इंडिया कंपनी था अंग्रेज नहीं थे अंग्रेजी कंपनी थी यानि कोई देश का सत्ता नहीं था कब तक तो 1757 टू 1857 तर यह कंपनी रूल था तो कंपनी अपने प्रॉफिट के लिए रूल बनाई इसके बार अगले 1858 में अंडर क्राउन कंपनी आया यानि कंपनी समाथ भारत क्या हुआ ब्रिटिस ताज के अंतरगत आगया तो वहां के संसत द्वारा 1947 तक कानून बनते रहें आप देखे होंगे अठारा सो इकसट अधिनिया एग्रों इस यह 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 साइमन पर ब्रॉफिशं नहीं दिया गया इसको तो खालिश कर दिया कि खाली गोरे हैं इसले नहीं देश आजाद होने तक खर्च और कमाई का जो भीवरा है वो सारे अपने पास नहीं थे हमारे पास कोई अपना नहीं था और इतियास समझना जरूरी है इतियास इसले समझना जरूरी है कि हम अपना कैसे समझेंगे अगर हम कॉंग्रेस की बात करें तो 1905 से पहले 1885 से 1905 के बीच की कॉंग्रेस का मॉडरेट कहते हैं यानि उदारवादी तो यह उदारवादी करते क्या थे तो याचक करते थे कि स्रीमान यह जो धन आ जा रहा है उसका विवस्था थोड़ा कम किया जाए सैनी की खर्च कम किया जाए अंग्रेस उसी जगह रेल विच्छाए जहां से वो उगाही कर शके यानि खान रानी गंज रेल वी लाइन क्योंकि कोईला यहां से मिलता था रानी गंटू हावडा पहले बना बाद में पटना लाइन बना यात्री डोना जरूरी नहीं था सैनी को को पहुचाना कि किसी विद्रोग के लिए सिपोय को एक दूसरे जगह और दूसरा समान उठाना जहां से उन्हें मिल जाए अंग्रेस यही काम लिया थे कोई आपके डवलोप्मेंट पर ध्यान नहीं किसी भी प्रकार के कोई विकासवादी निती नहीं जो केंदर से बनता था यानि ब्रिटिश संसत में बनता था वो भारतियों के यहां के वाय सराय को फोलो करना पड़ा यह सुलूसरा हमारी जाकरती कभ हुई जब लोगों न सोचा टैक्स देना बन करें यानि बाल उन्हादर तिला उन्होंने मदा कर दिया महाराक्ष्ट की मजदुरों को कि टैक्स मत दो एटीन नाइंटी सेवन में गगनेज महत्सव शिवाजी महत्सव यह दोनों उन्होंने शुरू किया और लोगों को इकठा चालू किया तब लाल बाल पाल यह तीनों एक्स्ट्रेमिस्ट हो गए देखिए इतिहास कितना ज्यादा यह है और पहली बार हमें सत्ता का एहसास हुआ उन्नी सो पांच के बाद उन्नी सो पांच में बंगाल जो विभाजन हुआ उसे रद किये करने के खिलाप में हम लोग उतर गए और जब उतरे तो कब विद्रोव आंदोलन में बदल गया स्वादेशी आंदोलन पहली बार हम देश के सोचने रहे हाला कि सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने चेताया था उन्होंने एक बुक लिखी अनु बृटिश रूल इन इंडिया नम सुने है तो उस किताब में उन्होंने पहली बार भारतियों को परकैपिटा इंकम ब सबसें पहले कब हुआ था एटीन सबसेंटीटू में और रेगुलर कब से हुआ एटीन एटीवन से एवरी 10 यह पे सिंसस होने लगा यह दिने लोग जागनत होने लगी इसके बाद यहां वेलफियर वर्ग एजुकीशन पर कितना खर्च करना है यह सारे धीरे धीरे अंग हमें अपने लिए जागरती जाएं और हम सूचने लगी लेकिन अब कहां से बेसिक शुरुआत हुआ तो 1935 में पहली बार अंग्रेजों ने एक कॉंसेप्ट दिया अखिल भारतिये संद अखिल भारतिये संद और उन्हों ने 1935 का जो अधिनियम बनाया आपको बता है कि अधिनियम तयार हुए उसके बाद हमारे प्रांतों में एलेक्शन हुए प्रांतिये चुनाओं और तब लोगों को जाग रुखता आए तो सबसे पहले कहा जाता है कि 1934 में एम विशेश्वरया ने एक प्लान दिया था 1934 में एम विशेश्वरया ने एक बुक लिखी उसका बनामता प्लानिंग एकनोमी ऑफ इंडिया 1934 भारत की स्वतंत्रता से पहले प्लान के उपर लिखी जाने वाली पहली पुस्तर है इसके बाद 1944 में एक बॉम्बे के उद्योगपतियों ने मिलकर एक प्लान तयार है बॉम्बे के आठ उत्योगपति उसे कहा गया बॉम्बे प्लान के याद रहे 1944 में बॉम्बे प्लान एक इंड्रस्ट्रिस्ट आठ इंड्रस्ट्रिस्ट्रिस्टों ने मिलकर तैयार इया 1944 में ही एसन अग्रवाल एक वेक्तिश है एसन अग्रवाल एक प्लान दिया जिसको कहते हैं गांधियन प्लान गांधियन प्लान प्लान यह जितने भी आपके यह कौमनिश्ट के पॉंडर हैं जितने भी विचारक थे वे सारे लोग अपने अपने तरीके से देते हैं देश आजाद होने वाला था अब आजादी हो गई हमें तो यह भी नहीं पता कि हमारा राश्टिये इंकम एक्च्वल कितना है परिशान है आपको हम लोग की सोच थी कि हमारा कॉंस्ट्यूशन में सारे चीत उलेकी हैं फाइनस के बाद लेकिन केवल एक और्गनाइशन आपके इंडियन कॉंस्ट्यू 280 क्या है पाइलन्स कमिशन विद आयो कि क्या करता है यह केवल एकी चीज करता है कि पैसे को कैसे पैसा आए यह खर्च का प्लान का कहीं उलेक नहीं है जो हमारा इंकम होता है उसको इंडिसी तै करती है राश्टिये विकास परिशत नेशनल डेवलोप्मेंट कंसिल कि यह जो खर्च कर रहे हैं प्लानिंग कमिशन वर या अभी के निती आयोगों वो लोग इसी को रिपोर्ट करते हैं और वो एप्रूब करता है कि अब बात करते हैं कि 1950 यानि 1950 में देश अजाद हुआ 1947 में और हमारे दिमाग में एक भूसा हुआ था कि कहीं न कहीं कंस्ट्यूशन में पैसे खर्च करने की बात होगी और हमारी माली हालत बहुत खराप थी क्योंकि विभाजन के बाद यह तै किया गया कि लगभग 75 करोड रुपए पाकिस्तान को दिया जाएगा अब भारत शुरू में 20 करोड दे चुका था गांदी जी के दबाव पर फिर 55 करोड बीच में ही देना पढ़िया यानि अगस्ट 15 अगस्ट 15 अगस्ट 1947 को देश आजाद हुआ और 20 करोड रासी पाकिस्तान को दे दिये क्योंकि उस नया देश था उसका कोई इकोनमी नहीं था भारत ने कहा कि हमें अगले एक साल तक इसे टीन इंस्टॉल्मेंट में पैसा दे देंगे लेकिन गांधी जी अनसंत्वे बैठ गये कि नहीं उसे देना चाहिए नैतिक्ता के अधाद वर हम लोग गांधी जी के कायल थे और हम लोगों ने मिड टर्म में यानि सप्तंबर में ही उसे पचपन करोन पैदेकर ये पचपतर कांपरा पुरा अब समझते हैं कि सप्तंबर में हमारे पास खुद के खाने के ठीक नहीं है और हम लोगों ने उसे पैसा दिया यानि हमारी एकोनोमी ठारस आई हुए यहां तक कि बहां रिजर्ब बैकॉप इंडिया जो था लाहौर में वो उसी तरह से ब्यवहार करता रहा जब तक कि उसकी एकोनोमी ठीक नहीं हुआ कि 1948 में जम्मु कश्मीर को लेकर जब दिवाद हुए तब नहीं यहां प्रॉब्लम आया तब तक तो हम अपना पैसा पकट जान चुके थे अपना काम रोग तो हम लोग इसी उमीद में ठीके थे कि 1947 से कॉंस्ट्यूशन बन रहा था यानि 9 दिसंबर 1946 में बैठक हुई और तब से कॉंस्ट्यूशन बन रहा था 24 जनवरी 1950 को पूर्णता कॉंस्ट्यूशन बन शुका रोका गया 26 जनवरी को लाग हुआ कि तैयर रहे हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ कि कंस्ट्यूशन में पैसे खर्च करने की कोई बेहतर तरीका नहीं था और आपको बदा दे कि जब देश आजाद हुआ और कॉंस्ट्यूशन लागू हो गया गर्दंत्र हो गया तब क्या किया था पैसे तो आ रहे ते रेवेन्यू तो सरकार को आने लगे लेकिन एक काम नहीं था आपार गरीवी थी इंट्राय स्ट्रक्चर के नाम पे सुन्य नसड़क थे लोगों का खाने का दिवस्था नहीं था 40 से 60 प्रतिशत लोग भूखे सोते थे इतना बुरा हाल था कि कोई सोची ही नहीं सकता नहरु जी बहुत अच्छे इन्वर्शिटी से पढ़े थे सुच अच्छा था अमीर खराने के थे उन्होंने कहा कि इंडर्श्ट्राइशन कर दिया जाएं इंडर्श्ट्री बैठा दिया जाएं हम लोग रातो रात अमीर हो जाएं कभी नहीं होता है एकोनामिक्स में यह सोच जो सोचा है वो नहीं होता है एक यूपीएसी में कोश्चन आया था यह बहुत अच्छा चीछ है कि हमेशा देखें होता क्या है कि पहला प्राइवर्श सेक्टर यानि प्राथ्मिक छेटर जिसमें अग्रिकल्चर खानल मतस यह आते हैं उसको डेवलप कीजिए जब डेवलप कीजिएगा तब आपको प्रोडक्शन यूनिट यानि इसके बाद स्टेप है या दूइद्यक में आईएगा सेकेंडरी में इंदैडिस बनेगा तब आगे बढ़ेगा और तीसरा में आप क्या कीजिएगा तो तब आप सेवा शक्र में सेवा उत्पादन और स्राव तभी आपको विकास को यानि सर्विस सेक्टर ही विकास को माना लिया यूपीसी में जो क्वेशन था कि क्या प्राथमी से छेत्र से सीधे तिर्दिये चेत्र में जाया जा सकता है अगर पैटर्न दिया जा तो बहुत सारे अर्थ सास्त्रियों ने खा बिल्कुल नहीं से लेकिन सचाई यह है कि कुछ देशों ने प्रूफ कर दिया कि नहीं जाया जासा जैसे सिंगापूर सिंगापूर क्या है सर्विस हब है पूरे एशिया के लोग वहां पे अपना ऑफि प्रिवा में कि डेवलप है धार्मिक नगरी है वहां पर भी यह है फिर हम चले जाएए मलेशिया कि प्रोस्टिक्यूशन से डायरेक्ट उसने छावान मार दी सेवाशेत्र में दूतियेक्षेत्र हैं ही नहीं तो कुछ को छोड़कर लेकिन दो तार्म है यह कुछ उदार बाकी हर जगह देखा गया कि प्रात्मिक सेकंडरी और टर्सिय अब आजादी के समय हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं और चंता चाती थी कि प्रधान मंदरी सर्दान बल्लब भाई पडेल बने गांदी जी और उनके और सहयोगी या कॉंग्रेस के बहुत सारे नेता च तो दोनों को रखते हुए प्रधान मंत्री का पोष्ट जवारलाल नहरू को दिया गया और उप्रधान मंत्री का पोष्ट बल्लब भाई पटेल कॉंग्रांदी जी रिचाहदे थे कि क्रामनी छेत्र का भिकास हो वह भी नहरू के इस पक्ष से समत नहीं थे कि अध्योगी करण में परिणाम क्या हुआ कि लोगों के दवाव में हम लोगोंने सबसे में प्रार की आदे तो क्रिशी को जोगी खाना रहेगा तब आगे भड़ें तो इससे पहले हम जाने कि स्प्रकार हम योजना आयोक का गठन किये 26 जनवरी समय समझिए 26 जनवरी 1950 को हमारा Constitution इंप्लिमेंट हुआ और फरवरी में बजट पेस किये जाते हैं और बजट के बाद यह ट्रेडिशन बहुत दिन से आ रहा है बजट के साथ जब देखा गया क्योंकि रेलवे था ही हाँ क्या रेलवे बहुत इंकम का साधन है यह टैक्सेशन था ही अंगरी जो दोरा बढ़ा है तो पैसे तो आ रहे थे खर्च कहा किया था तो नहरू जी ने देखा कि USSR याद रखिएगा पूर्म शोवियत संग जिसको बोलते USSR में प्लानिंग सिस्टम दस सालों पे लिए किया जाता है और आपके पास पार्लियामेंट में यह सिस्टम है कि आप कोई भी और्गनाईशन बना सकते हैं तो यह टेन यह प्लान भारत ने इसे देखते हुए फाइव यह प्लान अब डब किया और यह प्लान जिसे हम पंचवर्शी योजना कहते हैं उसके लिए प्लाणिंग कमिशन के गढ़न किया प्लाणिंग कमिशन और इंडिया 15 मार्च 1950 यह पूछा हुआ है व्याद क्वाफिक सर्विश कमिशन में दो तीन बार पूछ दिया तो 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया योजना आयोग अगर किये यहाँ पूछता है योजना आयोग 15 मार्च 1950 से 31 मार्च जारी रहा 31 मार्च 2017 तक जारी रहा यानि अब तक कुल कितनी पंचवर्षिय योजना हो गई हाँ अब तक कुल कुल बारा हाइब यह प्लान हो है 15 अगस्ट 2014 को पंद्रह अगस्ट 2014 को प्रधान मंत्री द्वारा लार्ण किले से निती आयोग की घुशना किये निती आयोग एक जनवरी एक जनवरी 2015 से कार्योशील है यानि प्रानिक कमिशन को अस्थकित कर दिया है या भी हम बात करेंगे कि क्यों अस्थकित किया गया और इसका कारण क्या रहा है अब देखें भारतिये संविधान में कमिशन बनाने का परल्यमिंट को अधिकार है तो प्लानिंग कमिशन जो है वह नन कंस्ट्यूशनल है हिंदी में बच्चे गल्ती करते हैं साथे हैं और सम्विधानिक जबकि गयर सम्विधानिक है यानि इसमें इसका उल्लेख कॉंस्ट्यूशन में नहीं है कि नन कंस्ट्यूशनल है कि गयर मतलब होता है नन और सम्विधानिक यानि अनकंस्ट्यूशनल यानि बहुत यहां हो जाएगा इलीगल तो इलीगल नहीं है यह एक गयर सम्विधानिक है नन कंस्ट्यूशन यानि इसका उलेख कॉंस्ट्यूशन में नहीं होता है यह रस्या से लिया गया है और फाइव यर्ज के लिए गठन बताए 15 मार्ज 1950 अब रेगुलर नहीं हुआ इसके पीछे कई कारण कभी जुद्ध रहा कभी देश की आथी किस्तिती रही तो सबसे पहले हम इसका फ्रेवर कर देते हैं ताकि आपको यान होता है यह हमेशा फाइनेंशियल इयर पर होता है और फाइनेंशियल इयर क्या होता है फास्ट अप्रेल टू थर्टी परस्ट मार्च यानि शुरूवात हुई 1 अप्रेल 1951 से 11 मार्च 1956 सेकेंड की बात करें तो ये सेम 1 अप्रेल 1956 टू 31 मार्च 1961 और थर्ड हुआ फॉस्ट अप्राइल 1961 से 31 मार्च 1966 अब यहां तक डिसकस करते हैं पहले देखिए फॉस्ट फाइव येर प्लान पहले ही हमने बता दिया कि गांधी जी 48 में डेख कर गया कोई दबाव वाले नहीं थी पटेल का दबाव था इसलिए नेहरुचुप लगा गये और अग्रिकल्चर को प्रायूटी और उस समय इन्होंने विदेश से प्राप्त अलग-अलग मॉडल तयार किये गये उस मॉडल में से इन्होंने चुनाओं किया और प इनके मॉडल के हिरार्ट डोमर के मॉडल पे तयार किया गया और भारत के कुल 26 जिलाओं को सलिट किया गया अब दिखिए यहां पर एक छोटा टार्गेट रखा गया फॉस्ट फाइब इयर में हम लोगों ने इसको रखा कृशी को और कृशी उत्पादन के लिए हम लोगों ने मॉडल विदेशों से देखा और उसमें सबसे बढ़िया अमेली की बैड्यानी के समुद हरार्ड और डोमर का मॉडल अच्छा लगा क्योंकि उन्होंने सेकेंड वर्ड वार में कुछ ऐसे छेत्रों को चुला था जहां प्रोडक्शन कम था और उससे अधिक प्रोडक्शन उपजाए तो भारत ने इसका एक निष्चत है यह रखा टारगेट रखा लक्ष ग्रोथ रेट एन्वल ग्रोथ रेट वाटाव टूब नाइन्ट नाइन पर से एन्वल ग्रोथ रेट हर साल का तूब नाइन ये वरे जाना चाहिए कि पिछले साल की तुलना में हम कितना बढ़े तो एनुवल का टालेट रखा 2.9 परसें जैसे अभी लगभग साड़े आट-9 परसेंट रखा गया लगज तो उसी तरह से उस समय दो दसमलों डरते-दरते रखे और पता चला कि हमारा जो एक्षीब्मेंट हुआ 3.6 परचेंट रहा तीन दसमलों चेट परती साथ अब हम अपना पीठोगने रही यानि हम दो दसमलों नौ के चक्कर में थे और हमें कितना हो गया तीन दसमलों ची आपके प्रधान मंत्री कूस हो गया सब लोग कूस हुआ गया जो मैंने टारेट लिया था वो पुरा हो गया अग्रिकल्चर हो गया अब इंडर्श्टिस है और उसमें दुबिदा ये थी कि हमारा जो प्रोडक्शन हो चुका है को कुछ चेत्रों को हमने चुना था जैसे पंजाब हर्याना मैंदानी एरिया का और पंजाब हर्याना में तो ग्रोज हो गया दप्चिन वारत इधा भा पठारी एरिया है मैंनानी छेत्रों में सिचाइद सुविदा आसानी से किया जा सकता है वाड़ी छेत्रों में नहीं है तो फर्स्ट फाइव यर प्लान में हमारा तो फैदा होगी सेकंड फाइव यर प्लान सेकंड फाइव यर प्लान चालू किया गया और मॉडल चुना गया पीसी महान लोभीस का पीसी महान लोभीस और द्योगी छेत्र के जानता है कि उनके कहन उचार हम अन देशों के सहयोग से यहां इन और इंड्रस्ट्रीज का बढ़ावा दिया को इंड्रस्ट्रीज समझते हैं अधार बुत उद्योग इस पार केमिकल सिमेंड इत्यांडिका और तीन बड़े आरेण एन श्टील कंपनी के सपना में कौन-कौन दुर्गापूर भिलाई और राउर के लाएं टाटा टाटा जो है वो 1907 में स्थापी किया वो नीजी छेत्रका है यह सामझनी छेत्रका तीन अलग अलग धेजों से सहयोग लेकर हम लोगों ने सुरू कर दिया अब दिखिए यहां पर एक समस्या यह है कि हमें लगता है कि आज बीज रूपे और कल से फल देना लगा ब लगाने में अगर आप ग्रीव निर्मान करते हैं तो उसमें भी अगर लोन लेकर बनाते हैं तो आपका भी रखा पैसा लग जाएगा और हुआ भारत का बहुत सारा धन इसमें लगने लगा और तीन बड़े पुझ्यों इसी बीच कही न कही राजनीत भी इसका कारण रहा तो राजनीती भी साथ सफ लेके चले हैं नहरोजी पूरे विश्व में मसुखूर हो गये और उन्हों ने एक और्गनाइशन बनाया था जिसका नाम था नैंग नन एलाइंस मूवमेंट क्योंकि सेकेंड वर्ड वार के बाल पूरा विश्व दो भागों में बढ़ दिया था एक फ्रेंडली दूसरा एक्सल यानि एक मित्र राज दूसरा भूरी राज तो जो भी नहीं नहीं देश स्वतंत्र होता था इन्हीं दोनों में सामिल हो जात इन्हों ने बेल्ग्रिड इसका पैठक की और नन एलाइंस मूवमेंट नदमित्र में जाएंगे नधूरी में जाएंगे अब उस समय भारत और चेंड काभी घनिष्ट सम्बंद थे दूसरा कारण और हुआ मौट से तुम उसका भी सिदान समझें वह चार कदम आगे दो कदम पीछे अगज करने वाला उसने फाइब भीगर और हैंड का सिदान फिर कभी बताएंगे इसको तो उस कारण से वह तिप्बत पर कभजा कर रहा है और तिप्बत पर कभजा कर रह था और हमारे हिसाब से तिपत धर्म गुरुवों का देश है आज भी भारत नहीं मांगता आज भी कहता है कि तिपत चाइना का पार्ट नहीं चाइना काता है मेरा हाथ हिस्सा है तो तिपत से दलाईल हमां कि 1969 में 1959 में भाग कर चले आए थी जब वह भाग कर भारत में आ गए तो उनको एक कैबिनेट मिनिस्टर का आज तक दर्जा दिया गया है और उनके और उनके फॉलोवर्ज को रहने के लिए एक धरमसाला हिमांचर प्रदेश में है को छेत्र आज तक दिया गया है तो राजलिती की करण कहीं न कहीं साउथ इस्ट एसिया का मुख किंद्र भारत था और परिनाम्य भी हुआ कि सेकेंड फाइव इस प्लान में इंडरस्टीज तो बैठाए गया है लेकिन एक्रिकल्चर का डवाडर हो गया और तार्गेट था हम लोगों ने बढ़ चड़के टार्गेट रख दिया था 4.5 वर्जन एन्वल ग्रोथ रेड़ वही इसलिए बाद हम लोगों ने कुछ रख था है तार्गेट से कम एक्षिव्मेंट है लेकिन शुरुवात ही अच्छे थे इसलिए 4.3 एवरिज आया अब भारत का भुरा समय सारू हुआ इस उनीच्व एक्सट में नाइंटीन फिप्टी नाइन में दलाई लामाय है नाइंटीन सिक्ष्टीवन में गोवा को आजाद करने के लिए गोवा को आजाद करने के लिए पुर्तगालियों से जुद लड़ उसी समय हमारा खूंक्लापन पता चल गया है कि हम लोग भारत दस मिनट में जित लेगा उस समय सवा महीने से अधिक लगए चोटा साथा कुछ जितने हैं उसके बाद चीन मीना कुछ कहे 1962 में भारत पर आक्रमन कर दिया और आक्रमन ही नहीं किया लगभग 20 दिनों तक कई छेत्रों को कबजे में ले दिया भारत की अर्थ बेवस्ता डावा डोल होगी कहा जाता है कि भारतिये प्रधान मंत्री जवाहर लान लेहरू इसी सोक में उनका निधान होगे 1964 में यानि तरतिय 25 वर्षिय योजना में थर्ड फाइव येड प्लांट में बोकार इस्टिल प्लांट USSR के सैयोग से बनाया गया थर्ड पंचबर्ची जोजनाव में 1964 में बुकारिश्कील प्लांट का निवरख खा गया और यहां के जाने के बाद नेरोजी का निदन हो गया पूरा भारत सोक का लहर उसी समय में लाल बहादुर शास्त्री प्रधान मंत्री बत्र भारत की आर्चिक इस्तिती इतनी खराब हो गए थी कि उन्हों ने अपने प्रधान मंत्री निवास में दस कट्का का जमीन पर हल चलाया और जय जवान जय किसान का नारा दिया कि यह हूं उगाय कि बहुत बुरा इस्तिती ना भारत की इकोनमी बहुत देनी है यहां तक कि उसी पाहाइवेर प्लान में 1965 में पाकिस्तान भारत पर आक्रमण दिया कुछ संकीत पाकिस्तान के अधिकारियों ने कि हमारे राजस्थान बोडर से प्रविश्च करना चाहिए जिसका खामियादा भुवतना भारत को पड़ा और तृतिया पंच वर्षिय योजना देखें यह दूई टीए का टार्गेट है यह प्रथम का तार्गेट 2.9 परसेंट था और एकिस एक्सिवेंट 3.6 परसेंट रहा था तृतिया पंच वर्षिय योजना का टार्गेट 5.6 रहा था 5.6 प्रतिशत 5.6 प्रतिशत 5.6 प्रतिशत अच्छा टार्गेट हम लोगोंने सूच कर रखा रहा था लेकिन परिणाम क्या हुआ कि मात्र मात्र 2.8 प्रतिशत ही 2.8 परसेंट एक्सिवेंट रहा फाइनेंसियल क्राइसिस योद्ध हुआ गोवा चीन पार तिन योड़ भारत की आर्थिक इस्तिती इतनी नाजूख हो गई कि आगे पंच वर्षिय योजनाओं को अस्थकित कर दिया गया और वार्षिक योजनाओं में बदल दिया यानि 1966 से 1969 पर योजना बंद कर दिया गया जिसे प्लान होलीडे कहते हैं छुट्टी पर योजना आवकास पर और इसे तीन साल का वार्षिक योजना में बदल दिया गया है अबनें अबनाओं।